Our question is find the median of two sorted arrays. हमारे पास दो सॉर्टेड arrays गिवन है, जैसे एक एरे है एरे वन जो आप देख सकते हैं सॉर्टेड है, दूसरा एक एरे गिवन है एरे टू जो कि एक सॉर्टेड एरे है, और हमें इन दोनों का मीडियन निकालना है। देखिए दोनों एरे के साइज सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देखें, अगर एरे वन की बात करें तो उसका साइज एन वन सिक्स है और दूसरे एरे का साइज एन टू फोर है। ये सेम और डिफरेंट हो सकते हैं। मीडियन क्या होता है? एक एरे है जिसके मिडिल का एलिमेंट अगर हम देखें तो वो मीडियन होगा। अगर ऑड लेंथ है तो मिडिल एलिमेंट, और अगर इवन लेंथ है तो मिडिल के दो एलिमेंट्स का एवरेज वो मीडियन कहलाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इन दोनों arrays को मर्ज करूँ तो एक नया एरे बनेगा, sorted array. Brute force approach जिसको हम बोल सकते हैं, वो कैसे काम करेगी कि हमने एक एरे थ्री बनाया और इसको सॉर्टेड फॉर्म में बनाया। जैसे पहले हमने रखा टू, फिर four, seven, thirteen, seventeen, twenty five, sorry twenty three, then twenty five, then thirty seven, then forty three, then forty eight. तो अब ये हमारा एक सॉर्टेड एरे है और ये आप जानते हैं कि मर्ज सॉर्ट की हेल्प से हम कर सकते हैं। कैसे कि यहाँ पे हम एक आई रखते हैं, यहाँ पे हम एक जे रखते हैं, तो A R R of I और A R R of J को मैच कर सकते हैं। Which ever one is shorter और स्मॉलर एलिमेंट, एलिमेंट उसको हम पहले रखेंगे और उसको हम आगे बढ़ा देंगे। फिर इन दोनों का मैचिंग होगी, यहाँ पे हमारे पास ये स्मॉलर एलिमेंट है तो उसको रखेंगे, इसको आगे बढ़ा देंगे। इस तरह से हम करते जा सकते हैं। इसके लिए आप मेरी पहले वाली वीडियो देख सकते हैं, इसको मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। अब दूसरा इसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी वो आप जानते हैं कि ये बिग ओ ऑफ एन में काम करेगा, क्योंकि हमें एक एरे बनाना पड़ेगा। पहले बिग ओ ऑफ एन में बनेगा वो एरे सॉर्टेड का, मर्ज कर रहे हैं, और उसके बाद फिर हम इसमें देखेंगे कि मिडिल एलिमेंट कौन सा है। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास टेन एलिमेंट्स हैं, तो length of the array is even, because of which कि हमारा मिडिल एलिमेंट एक नहीं मिलेगा, हमें दो एलिमेंट मिलेंगे, तो हमें उन दो एलिमेंट का एवरेज निकालना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं देखूँ N one plus N two divide by two, that is six plus four by two, तो ten by two that is five आता है। और मैं इनको इंडेक्सिंग करूँ तो zero one two three four five six seven eight और नाइन। फाइव वाला एलिमेंट हमारा ये है, इसके इधर फोर एलिमेंट्स हैं और इसके इधर फाइव एलिमेंट्स हैं, तो हमें मिडल एलिमेंट नहीं मिलेगा इवन लेंथ में, तो उसके लिए हमें ये दो एलिमेंट लेने पड़ेंगे, यानी कि हमें एलिमेंट लेना पड़ेगा ये वाला और माइनस वन वाला। तो दो एलिमेंट कौन से मिलेंगे? A R R of three N one plus N two by two plus A R R of three N one plus N two by two minus one. That is element, this is twenty three plus seventeen, और इन दोनों का हम निकालेंगे मीडियन। तो दोनों का मीडियन क्या निकलेगा? Twenty three plus seventeen is forty divided by two is twenty. तो इन दोनों का मीडियन निकलेगा, इसका मीडियन निकलेगा इस गिवन टू arrays का ट्वेंटी आंसर होगा। लेकिन ये अप्रोच बिग ऑफ एन में चलती है। बिग ऑफ एन मतलब जो भी इन दोनों में दोनों का सम होगा, N is nothing but N one plus N two. हमारा जब हम इसको सॉल्व करेंगे लीट कोड पे तो ये time limit exceeded T L E error देगा, क्योंकि उनको एक्सपेक्टेड है हमारा आंसर आना चाहिए लॉग एन में। अब आपको लॉग एन से ये याद आना चाहिए कि जब हमारे पास सॉर्टेड एरे होते हैं तो हम उसमें मर्ज सॉर्ट लगा सकते हैं। तो हम इसको मर्ज सॉर्ट से करने की कोशिश करेंगे, लेकिन डायरेक्टली एरे के ऊपर मर्ज सॉर्ट नहीं लगा पाएँगे, हमें मर्ज सॉर्ट लगाना पड़ेगा सम स्पेशल मैनर में। तो देखिए, अगर आप इस एरे को ध्यान से देखें तो इसके अंदर एक सिमेट्री बनाने की कोशिश करेंगे। सिमेट्री क्या होगी? ये हमारा एक मिडिल है जिसके इधर फाइव एलिमेंट्स हैं और इसके इधर फाइव एलिमेंट्स हैं। अगर हम ऑड लेंथ की बात करते हैं तो हमारे पास एक एलिमेंट होगा जिसके इधर और इधर दोनों तरफ बराबर एलिमेंट्स होंगे। लेकिन अभी हम इवन लेंथ की बात करते हैं, ऑड लेंथ को समझना बहुत आसान है अगर इवन लेंथ समझ में आ जाए। तो हमने ये एक मिडिल पॉइंट निकाला, इसके इधर हमारे पास फाइव एलिमेंट्स हैं और इसके इधर हमारे पास फाइव एलिमेंट्स हैं। इन फाइव एलिमेंट्स में से कुछ element A R R one के होंगे, कुछ elements A R R two के होंगे, एरे वन के कुछ एलिमेंट्स और एरे टू के कुछ elements. Let's try to point it them कि कौन से एलिमेंट किस एरे के हैं। देखिए, ये टू यहां से आया है, ये फोर यहां से आया है, ये सेवन यहां से, ये थर्टीन यहां से, सेवनटीन यहां से। तो यानी कि हमारे पास ये पांच एलिमेंट में से दो element A R R one के आए हैं लेफ्ट हैंड साइड और तीन element A R R two के आए हैं लेफ्ट हैंड साइड। बाकी ये वाले चार एलिमेंट और ये एक एलिमेंट हमारे पास राइट हैंड साइड है। इसी प्रॉपर्टी को हमें यूज करना है। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ए आर आर वन से अगर हम जीरो एलिमेंट लें तो ए आर आर टू से हमें फाइव एलिमेंट्स रखने पड़ेंगे लेफ्ट हैंड साइड। अब ए आर आर टू में तो फाइव एलिमेंट है ही नहीं, तो यानी कि taking zero element from A R R one is not possible. We have to take at least one element from A R R one in order to make this symmetry of five elements on the left hand side. और बाकी के चारों एलिमेंट पूरे के पूरे ए आर आर टू से। What I mean to say is कि हमारे पास में अगर ए आर आर वन से जीरो एलिमेंट लिए तो ए आर आर टू से हमें फाइव एलिमेंट लेने पड़ेंगे to put on left side. लेकिन ये पॉसिबल नहीं है because A R R two में फाइव एलिमेंट्स है ही नहीं, हमारे पास फोर एलिमेंट्स हैं, तो हम ए आर आर वन से जीरो एलिमेंट नहीं ले सकते, हमें कम से कम एक एलिमेंट तो लेना ही पड़ेगा। ठीक है, तो मान लेते हैं कि हमने ए आर आर वन से वन एलिमेंट लिया और ए आर आर टू से फिर फोर एलिमेंट लेंगे। फोर क्यों लिए? क्योंकि हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में फाइव एलिमेंट्स आने चाहिए। ये कैसे पता चल रहा है? N one plus N two divided by two is five. अगर हमने वन एलिमेंट ले लिया ए आर आर वन से, ए आर आर वन से वन एलिमेंट ले लिया, तो ये वैल्यू मान लीजिए आप, इसको मैं बोल देता हूं लेट से left, left is equal to this, तो left minus, left minus the number of elements we have taken from A R R one, let's say that is x, is equal to number of elements from the A R R two, number of elements from the A R R two. That's what I am trying to say. Now अगर हम ऐसा करते हैं तो हमें एक एलिमेंट इनमें से कोई भी रैंडमली नहीं लेना है, हम पहले वाला ही लेंगे because we are trying to make the third array which this array is sorted one. तो कोई भी रैंडमली एरे एलिमेंट नहीं उठा लेना है इसमें से एक। हमें अगर एक एलिमेंट लेना है तो वो फोर ही होना चाहिए because इसके आगे सारे के सारे एलिमेंट्स बड़े होंगे इससे, तो हमें वो फोर ही लेना पड़ेगा, रैंडमली कोई भी एलिमेंट नहीं ले सकते। तो बनेगा किस तरह से वो एरे, आप देखिए यहाँ पे, अगर ये वाली प्रॉपर्टी हम यूज करते हैं तो फोर तो आएगा ए आर आर वन से, और चारों के चारों एलिमेंट, ये हमारे चारों के चारों एलिमेंट आ जाएंगे ए आर आर टू से, क्योंकि एक, एक, ए आर आर वन से लिया और दूसरा एलिमेंट और बाकी सारे element A R R two से। तो टू सेवन हमने यहां पे लिखा two seven seventeen and twenty three, let me write down four. ये हो गया हमारा लेफ्ट साइड, और दूसरी साइड हमने सारे के सारे एलिमेंट लेने होंगे ए आर आर वन से, और ए आर आर टू से कोई एलिमेंट नहीं आएगा क्योंकि ए आर आर टू के सारे एलिमेंट, एरे टू के सारे एलिमेंट हमारे खत्म हो चुके हैं। क्या ये एक वैलिड सिमेट्री है? अगर मैं इसको बनाऊं तो ये वैलिड सिमेट्री नहीं होगी। देखिए क्यों नहीं होगी, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास कुछ एलिमेंट ऐसे हैं जो राइट हैंड साइड के एलिमेंट से बड़े हैं। तो अगर मैं इस एरे को सॉर्ट करूंगा, एक लाइन में लिखूंगा, तो ये इस तरह का एलिमेंट एरे नहीं बनेगा। तो that means this is not a valid symmetry. Why it is not a valid symmetry? Once again try to understand कि यहां पर लेफ्ट हैंड साइड में सारे के सारे एलिमेंट, देखिए यहां लेफ्ट हैंड साइड में सारे के सारे एलिमेंट राइट हैंड साइड के सारे एलिमेंट से छोटे होने चाहिए।
लेकिन अगर मैं यहाँ देखूँ तो यहाँ पे सारे एलिमेंट राइट हैंड साइड से छोटे नहीं है। और आप इस वाले एलिमेंट को देखो 23 और 13, 23 is not less than 13, that's why this is not a valid symmetry. तो मैं इसको यहीं पे नकार देता हूँ, यानी कि मैं ये बोल रहा हूँ this is not a valid symmetry, यानी कि one element from array 1 and four element from array 2 can not be kept on left hand side. चलिए जीरो वाला हमने मना कर दिया, वन वाला हमने मना कर दिया। अब बात करते हैं, लेट से हमने एरे वन से टू एलिमेंट्स लिए, तो एरे टू से हमें थ्री एलिमेंट्स लेने पड़ेंगे, क्योंकि हमारे total elements left hand side में फाइव ही होंगे, फाइव से ज्यादा नहीं हो सकते। वो हमने ऊपर कैलकुलेट किया हुआ है यहाँ पे लेफ्ट वाले फॉर्मूले से। तो अब देखिए टू एलिमेंट्स अगर हमने लेफ्ट हैंड साइड से लिए और थ्री एलिमेंट्स हमने राइट हैंड साइड से लिए, थ्री एलिमेंट्स, अ, लिए हमने एरे टू से, तो दो एलिमेंट यही लेने पड़ेंगे हमें एरे वन से, और ये वाले तीन एलिमेंट लेने पड़ेंगे एरे टू से। क्यों? क्योंकि सॉर्टेड एरे में रखना है। तो फोर और थर्टीन हमने लिया एरे वन से, और टू सेवन सेवनटीन ये लिया हमने एरे टू से, टू सेवन सेवनटीन ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड बन गया। और बाकी के एलिमेंट्स जो हमारे बचे ये वाले 25, 37, 43, 48 एंड 23, ये हमें रखने हैं राइट हैंड साइड में, जो एलिमेंट्स हमारे बच गए। तो हमने यहाँ रखा 25, 37, 43, 48 और इधर एक एलिमेंट बचा 23। Now if you see all he, all the elements here are lesser than right hand side, और इस सबको सारे एलिमेंट्स को चेक करने की जरूरत नहीं है। We can check only 13 with this and 17 with this. What I try to say is you can mark this as L1, this as L2, this as R1, this as R2. और आप चेक करो कि अगर L1 less than R2 है and, and L2 less than R1 है तो ये वैलिड सिमेट्री है। ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं? क्योंकि हमारे पास में ये वाले एलिमेंट्स और ये वाले एलिमेंट्स में से जो मैक्सिमम एलिमेंट्स होंगे, इन सारे एलिमेंट्स में से जो मैक्सिमम एलिमेंट्स होंगे वो यही वाले होंगे। इधर तो इससे छोटे एलिमेंट्स हैं और इधर जो लोवेस्ट एलिमेंट होंगे वो यही होंगे, क्योंकि इधर सारे के सारे जो होंगे वो इनसे बड़े होंगे। तो हमें इन चारों एलिमेंट्स को अगर मैच कर लें तो हमें ये पता चल जाएगा कि क्या सारे एलिमेंट्स हमारे इससे, अ, ये लेफ्ट हैंड साइड वाले एलिमेंट सारे के सारे इन वाले राइट हैंड एलिमेंट से छोटे हैं। तो देखिए L1 और R2, अ, इन दोनों को चेक करके कुछ नहीं होगा, इन दोनों को चेक करके कुछ नहीं होगा। वो इसलिए क्योंकि ये वाला एलिमेंट इससे हमेशा छोटा ही होगा या बराबर ही होगा। रीजन बीइंग कि ये वाले सारे element A R R one से लिए गए हैं और सॉर्टेड ऑर्डर में हैं, तो ये एलिमेंट इससे हमेशा छोटा होगा, ये एलिमेंट इससे हमेशा छोटा होगा, इनको करके कुछ नहीं होगा।
हमें ये क्रॉस चेक करना है, क्रॉस चेक। तो हमने देखा 13 is smaller than 23 and 17 is smaller than 25। That means this is a valid symmetry, this is a valid symmetry, this could be a possible answer. चलिए आगे बढ़ के देखते हैं कि क्या इसके आगे हमारे पास वैलिड सिमेट्री मिलती है। हमने मान लीजिए कि ए आर आर वन से थ्री एलिमेंट्स लिए और ए आर आर टू से हमने फिर टू एलिमेंट्स लेने पड़ेंगे क्योंकि टोटल फाइव ही होना चाहिए। तो that means four, thirteen and twenty five, इन सारे एलिमेंट में से केवल तीन एलिमेंट हमें लेने हैं जो लेफ्ट हैंड साइड होंगे और बाकी के टू एलिमेंट जो एरे टू के होंगे वो ये वाले लेंगे हम, टू और सेवन। ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड बन गया। और राइट हैंड साइड बनाने के लिए फिर हमें ये बाकी के तीन एलिमेंट और ये बाकी के दो एलिमेंट लेने पड़ेंगे। तो यानी कि यहाँ पे आ जाएगा thirty seven, forty three, forty eight और यहाँ आ जाएगा सेवनटीन और ट्वेंटी थ्री। और अब आप चेक करो ट्वेंटी फाइव और सेवनटीन, आपको पता चलेगा कि ये वाली कंडीशन फॉल्स हो गई है। Twenty five is not less than seventeen, so not valid symmetry, this is not a valid symmetry. So if it is not a valid symmetry तो हमें आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है, आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसके बाद अगर हम फोर एलिमेंट्स लेंगे यहाँ से तो ये ट्वेंटी फाइव से बड़ा ही एलिमेंट मिलेगा थर्टी सेवन। तो जब ये वाला थर्टी ट्वेंटी फाइव इससे छोट बड़ा था तो ऑब्वियसली थर्टी सेवन भी इससे बड़ा ही आएगा, आगे चेक करने की हमें जरूरत नहीं है। और इस वाले सिमेट्री से हम यहाँ पे अपना आंसर निकाल सकते हैं। तो अभी हमने आंसर निकालने के लिए क्या करना है, तो मीडियन कहाँ पे होगा हमारा, median will be available at, मैंने बताया था इन दोनों में से ये दोनों एलिमेंट इन सबके सब क्या होंगे हमारे मैक्सिमम, और ये वाले दो एलिमेंट हमारे इधर से मिनिमम होंगे। तो वही करना है हमें। तो maximum of L one comma L two अगर हमारा इवन लेंथ है, इवन लेंथ है, plus minimum of R one comma R two divided by two for even length, even length. तो क्या होगा यहाँ पे maximum of L one L two, इन दोनों का मैक्सिमम क्या है सेवनटीन, तो हमने यहाँ पे लिख दिया है अभी सेवनटीन प्लस, और इन दोनों का मिनिमम क्या है ट्वेंटी थ्री, ये ट्वेंटी थ्री है मिनिमम, तो लिखा twenty three divided by two and it will give you twenty as the median, which is our answer. तो अब यहाँ पे आंसर तो डेवलप हो गया, अप्रोच समझ में आ गई, लेकिन बाइनरी सर्च कहाँ पे लगा? ठीक है, उस बाइनरी सर्च को भी समझते हैं एक बार फिर से। यहाँ पे देखिए दोबारा से, हमारे पास यहाँ पे सिक्स एलिमेंट्स हैं और यहाँ पे फोर एलिमेंट्स हैं। अगर मैं ये सिक्स एलिमेंट्स और फोर एलिमेंट्स में से चेक करूँ कि कितने एलिमेंट्स हमें लेफ्ट हैंड साइड लेने हैं कौन से उससे, तो देखिए अगर मैंने सिक्स वाले एलिमेंट में से वन एलिमेंट लिया, शुरुआत जीरो से करते हैं, लेट से हमने यहाँ से जीरो लिया तो यहाँ से हमें फाइव एलिमेंट्स लेने पड़ेंगे because हमारा लेफ्ट यहाँ पे फाइव है, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। फिर मैं वन एलिमेंट के लिए चेक करूंगा, फिर मैं टू के लिए चेक करूंगा, फिर मैं थ्री के लिए चेक करूंगा, फिर आप जो भी चेक करते रहोगे फाइव माइनस उसमें से ये एलिमेंट लेने पड़ेंगे ऑटोमेटिकली। तो क्यों मैं सिक्स के लिए चेक करूं, मैं अगर ये फोर के लिए चेक करने लगूं तो यानी कि जीरो एलिमेंट इसमें से लिए और फाइव एलिमेंट इसमें से लिए, फिर वन एलिमेंट इसमें से लिए और फोर एलिमेंट इसमें से लिए, तो मुझे मैक्सिमम फोर ही एलिमेंट लेने के लिए चेक करना पड़ेगा, मुझे सिक्स तक या फाइव तक जाने की जरूरत ही नहीं है। तो what I need to do is, दोनों में से जिसकी लेंथ कम होगी हम पहले तो शुरुआत उससे करेंगे। तो हम चेक करेंगे मिनिमम ऑफ एन वन और एन टू कौन सा है, उस वाले एरे के लिए चेक करना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि बाकी बचा हुआ दूसरे एरे से हमें लेना ही लेना है। अब यहां पे हमने चेक करना है फोर तक, तो पहली बात जीरो वन टू थ्री और फोर कि हमें जीरो एलिमेंट लेने हैं एरे टू में से, बाकी पांच एलिमेंट लेने हैं एरे वन से, वन एलिमेंट लेना है एरे टू से, बाकी चार एलिमेंट लेने हैं एरे वन से, फिर टू एलिमेंट्स लेने हैं एरे टू से और बाकी तीन एलिमेंट लेने हैं एरे वन से, तीन एलिमेंट लेने हैं एरे टू से और दो एलिमेंट लेने हैं एरे वन से, या चारों एलिमेंट लेने हैं एरे टू के और वन एलिमेंट लेना है एरे वन का। हमें पांच तक जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि हमारे पास मैक्सिमम फाइव एलिमेंट्स हो सकते हैं, तो हमें यहाँ पे एक तो हमने फाइव को एलिमिनेट कर दिया यहाँ पे इन दोनों का मिनिमम से चेक करके। दूसरी चीज, क्यों ना मैं zero one two three four सबको चेक करने की जगह यहां पे पहले टू को चेक करूं, इन सबको हटा देता हूं। अभी बाइनरी सर्च यहां पे काम आएगा, देखिए कैसे लगेगा बाइनरी सर्च। मैंने क्या किया, इसकी लेंथ जो भी थी मिनिमम की उसके डिवाइडेड बाय टू से हिट किया और टू मिला मुझे। मैंने पहले टू के लिए चेक किया और टू के लिए अगर गड़बड़ आता है तो मैं डिसाइड करूंगा कि लेफ्ट जाना है या राइट जाना है। अगर लेफ्ट जाना है तो इधर का पूरा हमें चेक करने की जरूरत नहीं है, और अगर हमें राइट जाना है तो हमें इधर का पूरा चेक करने की जरूरत नहीं है। इस तरह से बाइनरी सर्च लगेगा। ठीक है, दूसरा एग्जाम्पल लेके देखते हैं एक बार, उससे और अच्छे से समझ में आएगा। मान लीजिए कि आपके पास एरे वन है फोर सेवन नाइन इलेवन और एरे टू है one three sixteen eighteen twenty two twenty five. यहां पे हमारे पास एन वन की लेंथ है फोर, एन टू की लेंथ है सिक्स। तो ऑब्वियसली मैं यहां पे जिसकी लेंथ छोटी है उससे स्टार्ट करूंगा। मैंने चेक किया जीरो वन टू थ्री और फोर के लिए, और यहां पे आप देख सकते हो कि एन वन बाय, और मैंने यहां पे चलिए एक काम किया, लो को मैंने रखा जीरो पे, हाई को मैंने रखा एन वन पे, तो low plus high divided by two.
इससे हमें मिल जाएगा मिडिल। तो मैंने टू एलिमेंट्स लेने हैं एरे वन से, और लेफ्ट कैसे कैलकुलेट किया हमने? लेफ्ट हमने कैलकुलेट किया N one plus N two by two which is four plus six by two that is five. तो अगर हमारे पास फाइव एलिमेंट्स लेफ्ट में लेने हैं, जिसमें से टू एलिमेंट्स हमने एरे वन से ले लिए, तो बाकी के थ्री एलिमेंट्स हम एरे टू से लेंगे। ये हमें अभी तक समझ में आ गया है। तो बना के देखते हैं हमारे पास क्या सिमेट्री बनेगी। हमने टू एलिमेंट्स लिए फॉर फ्रॉम एरे वन, तो टू एलिमेंट्स लिए हमने एरे वन से which is four and seven. Rest यानी कि left minus two, left minus two, three elements लिए हमने एरे टू से, that is one three sixteen. बाकी के एलिमेंट्स नाइन और इलेवन इधर आएँगे और एटीन, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी फाइव इधर आएँगे। अब आप यहाँ पे देखिए कि ये सेवन लेस देन एटीन करेक्ट है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जैसे ही मैं L2 और R1 को चेक करता हूँ तो मेरी कंडीशन फॉल्स हो जाती है। आप देखिए यहाँ पे कंडीशन क्या थी हमारे पास, दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। L1 is less than R2 which is correct in the second case, whereas this L2 is less than R1 is not correct. देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमने L1 रखा है, यहाँ पे L2, ये R1, R2, 2 stands for array 2, 1 stands for array 1। ये है लेफ्ट ऑफ एरे 1, ये है राइट ऑफ एरे 1, ये है लेफ्ट ऑफ एरे 2, ये है राइट ऑफ एरे 2। तो हमने देखा यहाँ पे कंडीशन कि L1 is less than R1, R2 and L2 is less than R1। ये वाली कंडीशन ट्रू है, but this condition is false, so this is not a valid symmetry, not a valid symmetry. अब हमें लेफ्ट और राइट कैसे जाना है, तो इफ हमारे पास L1 greater than R2 आता है, या हमारी कंडीशन ये लेट से ये वाली फॉल्स होती है, या इसको ऐसे ही लिखते हैं, if L1 is, ये वाली कंडीशन फॉल्स हुई तो हम चेक कर रहे हैं L1 is greater than R2, तो अब हमारे पास हाई हो जाना चाहिए मिड माइनस वन, यानी कि हमारे पास इधर राइट हैंड साइड पे खोज के कोई फायदा नहीं है, ये राइट हैंड साइड पूरा का पूरा एलिमिनेट कर सकते हैं, राइट हैंड साइड पूरा का पूरा एलिमिनेट कर सकते हैं, क्योंकि ये वाला एलिमेंट हमारा बड़ा होगा इस वाले से, जो कि इसमें केस नहीं है लेकिन आगे हो सकता है। और दूसरी condition, if L two is greater than R one, तो हमारे पास हाई कहाँ पे होगा, मिड लो होगा, low is equal to mid plus one.
Low equal to mid plus 1, then we can eliminate properly whole right hand side, whole left hand side, whole left hand side. तो हमें यहाँ पे देखिए L2 is greater than R1, ये कंडीशन ट्रू हो रही है यहाँ पे। L2 is greater than R1, condition is true, this condition is true. So now जो हमारे पास पहले था, पहले क्या था, लो जीरो था, हाई एन वन पे था, यानी कि जीरो और फोर था। अब ये कंडीशन ट्रू ही है तो हमें अपने लो को अपडेट करना है। लो को अपडेट करो, क्या करेंगे, मिड प्लस वन, मिड कहां पे था, ये था मिड, टू पे था मिड, तो हम यहां पे इसको क्या कर देंगे, मिड को टू प्लस वन यानी कि थ्री, यानी कि इस पे आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास लो और हाई जहां पे था वहीं रहेगा। और अब फिर से हम मिड निकालेंगे। हमारा मिड क्या था, मिड का फॉर्मूला था low plus high by two, पहले आया था zero plus four by two which is two, तो हमने यहां पे हिट किया था, बट इस बार three plus four by two which is seven by two that is three. तो यानी कि अब हम यहां पे लो पे चेक करेंगे, यानी कि अब हम चेक करेंगे for three elements from array one. Array one में से हमें थ्री एलिमेंट्स लेने हैं। So that means what it means is four seven nine from the array 1 and rest two elements 1 and 3 from array 2 and rest element on the right hand side. तो 11 यहां से हमने 3 एलिमेंट ले लिए लेफ्ट हैंड साइड और ये 2 एलिमेंट ले लिए बाकी बचे हुए। ऐसे ही इधर 11 बचा और ये सारे एलिमेंट हमारे किधर आएंगे, ये वाले सारे एलिमेंट आएंगे हमारे राइट हैंड साइड में, 16, 18, 22 and 25. Now check again whether it is a valid symmetry. Condition क्या है, L1 R2, यानी कि ये वाली कंडीशन, ये L1, L2, R1, R2, यहां पे चेक करिए, L1 is less than R2, condition is true, 9 is less than 16, and L2 is less than R1, that is 3 is less than 11, condition is true. So now no need to do anything, we have found our valid symmetry. Valid symmetry मिल गई है हमें। तो अब इसके बाद अगर हमें आंसर निकालना है तो हमारा मीडियन कहां पे होगा, median is equal to maximum of these two element which is 9 plus minimum of these two element which is 11 by 2, that is 20 by 2, that is 10. 10 is our answer. और आपको अगर चेक करना है तो इस एरे को सॉर्ट करके मैं यहां पे लिख देता हूं, आप चेक कर सकते हो कि एरे 3 का मिडिल क्या बनेगा। 1 3 4 7, देखिए पहले हमने 1 लिया, फिर 3 लिया, फिर 4 7, then 9 11, then 16 18 22 and 25। ये हमारे पास एरे बनेगा सॉर्टेड। इसमें मिडिल कहां होगा, ये।
यानी कि फाइव एलिमेंट इधर, फाइव एलिमेंट इधर, और ये दो एलिमेंट निकलेंगे नाइन और इलेवन, जिनका हमें एवरेज लेना है। Nine plus eleven twenty by two which is ten. तो हमारे पास आंसर क्या आ गया, ये वाला ten. So what conditions we need to remember is what is L one, what is L two, what is R one, what is R two, and this is the valid symmetry condition. If this is not valid, it is false, then we have to update our highs and lows, that's all. इससे हमें बन जा, मिल जाएगा आंसर। अब यहाँ पे कंडीशन ये आती है कि L one L two R one R two कैसे लिखेंगे, क्योंकि हम एरे तो बना नहीं रहे हैं, हम तो सिर्फ अपने ये टू बाइनरी सर्च में ये two elements from this side and three elements from this side को अपडेट कर रहे हैं। तो उसके लिए आप यहाँ पे कंडीशन लिख सकते हो कि हमें कैसे पता चले कि कौन सा एलिमेंट कौन सा है। हमने यहाँ पे मिड एलिमेंट निकाला था, मिड एलिमेंट हमने क्या लिखा था, low plus high by two, इसको मैं नाम दे देता हूं मिड वन, ये मिड वन है। और हमें एक मिड टू निकालना पड़ेगा क्योंकि हमें दो arrays का मिड निकालना है। यहां पे देखिए दो arrays का मिड क्यों चाहिए, क्योंकि एक मिड हमें यहां पे चाहिए इस चीज के लिए, एक मिड चाहिए हमें इस चीज के लिए। तो हमने पहले मिड वन निकाला which is low plus high by two, और मिड टू को हमने बोला N one plus N two by two minus mid one. ये हमारे पास क्या था, ये हमारे पास टोटल एरे का मिडिल, जिसमें से हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया अपना पुराना जो ये वाला मिडिल निकाला है ये। अब हमारे पास दो मिड आ गए हैं, मिड वन और मिड टू। अब यहां पे इनकी हेल्प से हम L one, L two, R one, R two find कर सकते हैं। आप देखिए एल वन को हम लिख सकते हैं, एल वन मतलब है एरे वन, टू मतलब है एरे टू। तो एरे वन का mid one minus one, mid one minus one. देखिए यहां पे ये कैसे पता चल रहा है मिड वन माइनस वन। इस एरे में, इस एरे में हमने बोला मिडिल कहां पे होगा हमारे पास, मिड वन। देखिए यहां पे मिड वन की वैल्यू हमारे पास क्या आई थी, थ्री। मिड वन की वैल्यू आई थी थ्री। तो अगर मैं इसको नंबर करूं जीरो वन टू थ्री, तो मिड जब हमने थ्री एलिमेंट्स लिए इधर की साइड से, तो मिड वन यहां पे होगा, मिड वन होगा यहां पे इलेवन पे। और एल वन कौन सा है हमारे पास, एल वन है हमारे पास नाइन, यानी कि इलेवन से जस्ट पहले वाला एल वन। और आर वन क्या है, मिड वन। तो हम यहां पे लिख रहे हैं जस्ट पहले वाला है एल वन और आर वन क्या है, A R R one of mid one. ऐसे ही दूसरे वाले एरे में मिड टू यूज होगा, तो एरे टू का एल टू क्या होगा, मिड टू माइनस वन और ये वाला हो जाएगा मिड टू। तो देखिए मिड टू की वैल्यू यहाँ पे निकालते हैं। Mid two is equal to N one plus N two is six plus four divided by two is five minus three, यानी कि ये हो गया two. That means mid two कहाँ पे है हमारे पास? मिड टू यहाँ पे होगा zero one two three four five, तो मिड टू होगा इसके ऊपर, इसको पॉइंट कर रहा होगा मिड टू। इससे जस्ट पहले वाला है L two, mid two minus one क्या है एल टू, और मिड टू क्या होगा हमारे पास? हमारे पास are to. तो हमने are to को बोला मिड टू और जस्ट माइनस वन वाला एल टू। तो हमें सिर्फ इनको कंपेयर करना है। We are not making any array, we are just setting these indices and finding the answer. And since we are using binary search, then this implies our complexity will be log of n1, or where n1 is equal to minimum of n1 comma n2. So this will work in logarithmic time. And here, since we are using only these indices, we are not creating any extra array. So the time complexity is this, whereas space complexity is big O of 1, because we are not using any extra space. For the code of this problem, we have created another video after it. You can watch that video. Thank you.